62 के ओपरेशन में, चाइना एग्रेशन की लडाई में, मैं एक कमपनी का सेकिन इन कमांड था, अटेक हुआ सुबह साड़े चार बजे, एक गोली हमको ऐसी लगी, जो कि यहां लगी, पीसे निकल गई, रीड की हड़ी तोड़ते हुए, चाइना वाले ही हमको उठा ले गए सब्सक्राइब करके घंटी बजाओगे, तभी तो अपडेट पाओगे, तो प्रेस करो घंटी जसरत सिंग, चल मैं भिलुटी में था, तीस साल के बाद रिटायर हुआ था, सेकंड बनुबार, सिक्स्की टू, और जितने ऑपरेशन हुए मिसम में सामिल था, यहां मैं सेक्योटी ओफीसर आ रहा हुए, अड़ तालिस साल हुए, इस वच्त मैं नाइन की सिक्स में चल सिलहा रहता हुए, फैमली में से पहले बच्चे से अब वो कब अपने अपने हिले लोगों से हो गए, अपने अपने करते काते हैं, मेरी जन तिथी जो है 1921, आर्मी जोएन किया 1941, सेकंड बर्वार में अपने देश में बर्मा, सिंगापूर, मलाया, सुमात्रा और अपने देश का बड़ा हिस्सा नेफा 62 के ऑपरेशन में, में ठीक बाउंड़ेट प्रेजिनेस और वाफ प्रेजिनर अफ वार, चाइना वाले ही हमको उठा ले गए, वहां 3-4 महने के बाद, ज्यादा सिरीस होने के लिए बापिस करते हैं, इस वक्त में डिस्टिक अमरत्सर की जंगल में एक नहर की कोठी है, नहर इंट्रेक्शन हाउल, उस वक्ता जब 47 का देश का जंडा कराया गया, लाल करेपा। चाइना एग्रेशन की लडाई में, मैं एक कमपनी का सेकिन इन कमांड था, अटेक हुआ सुबह साड़े 4 बजे, शेलिंग हुआ, शेलिंग के बाद में उन लोगों ने हमारी कमपनी को उपर अटेक किया, मेरी ये कमपनी न्यामकाचू रिवर के किनारे पर थी, जो कि ये ठागला रिज के ठीक नीचे बहती है, ठागला रिज के उपर से ये अटेक हुआ, उस अटेक में मुझे छोटी बोटी दो गोलियां लेंगी, जिनसे में कुछ बिचलित नहीं हुआ, अपना कार करता रहा लेकिन एक गोली हमको ऐसी नगी, जो कि यहां लगी, पीछे निकल गई, रिड के हड़ी तोड़ते हुए, उसी से मैं बेवोश हो गया और वहीं पड़ा था, हमारे होश में आने पर हमने देखा, कि हमारे अन्य साथी भी और एक छीनी के धेले में हैं, उन लोगों ने, जो कि लड़ाई का तरीका है उसके मताबिक हम लोगों को फस्टेट किया और पीछे बैस दिया, पीछे में लासा में एक टिबतियन के घर में सभी लोगों को रखा लिया, वहां कुछ थोड़ा उन्होंने इंजक्शन वगएरे दिये, लेकिन उसे कोई पाइदा न हुआ, उसके बाद में दोनों देशों में सुले हो गई, सुले होने पर उन लोगों ने हमको बापिस कर दिया, मैं तो बेहोसी और मरना संद हालत में आया था, लेकिन यहां जो इलाज हुआ जीएच बगएरे में, उसे मुझे में पूर्ण सुस्क्त हो गई, इसके लिए मुझे मैंशन इन डिस्पेच का अवार्ड मिला, उसके बाद फिर हम लोगों ने 65 में मुझवफराबाद बाउडर पर डूटी थी, उसके बाद और हम लोग दिल्ली में पोस्ट होए, दिल्ली में पोस्ट होने के बाद वेरा पोस्टिंग प्रेसिजिएंट ओफ इंडिया के बॉडिगार्ड में हुआ, जाकर जुतन साथ का में बॉडिगार्ड था, और रिटायर होने पर राम लंगर किले में महराजा बिलूतिन राइंग सिंग ने मुझे अपने चीफ सिकोर्टी ऑफिसे की हैसियस से जिगले दिया, और आज वहीं भी वहाई ही बरत्मान, हम लोगों को हेल्प दो बहुत मिलता है, बलके मैं जितना सोच नहीं रहा था, उतना पेंशन बिल रहा है, हर पांच साल के बाद हमारा रिजमेंटर सेंटर हम लोगों को रियूनियन में बुलाता है, हम लोग जाते हैं और वहाँ उचित सब्सकार किया जाता है, मैं जब रियूनियन में जाता हूं, तो उसका मतलब यही होत कि पुराने साथियों के साथ हिल मिल कर नए लोगों को उसकी नसीयत पदान करें। मैं पढ़ने लिखने में बड़ा घामड था। पढ़ता लिखता नहीं था। तो हमारे पिता जी भी आर्मी में थे, वो भी सुवेदार थे। तो उन्होंने कहीं नहीं पढ़ता तो कोई बात नहीं। लेकिन मुझे ओ पसंद नहीं आया कि हम पढ़न और अपने कांदान को डुबो हैं। लिए जाए हम आर्मी में चले गए और वहां जाकर करके हमने आई स्कूल भी की गए। आर्मी के लाइफ बहुत कठिन हैं। लेकिन उसमें मुझे बड़ा अनंदा था। बलकि अब उतना अच्छा नहीं लग रहा हूं। जबना अच्छा मुझे आर्मी के लाइफ में लगता था। पहली बार गोड़ी चलाई थी उत वक्त तो हम बहुत छोटी उमर के थी। तो यहीं नहीं जानते के हम क्या कर रहे हैं। जबस में मारो यहीं चल रहा था। हमारे मिस्त्रों के लिए तो हम अपना प्रेम अर्पन कर रहे हैं। और उनकी और लंबी आज होने की काम नहीं कर रहे हैं। क्योंके हम लोगों ने जो प्रेम ब्योहार के साथ में समय बिताया। वो अब फिर उसके बाद हमको ऐसा नहीं मिला। मैं उस प्रिंसिपल को पालन करता हूं। कि अपने हैं दो देवता जन्म भूम जगदीत। हमारी जन्म भूम भारत पर एक देवता। और दूसरे देवता वरवान जोके जगद कृता है। झाल हमारी जन्म भाम